जापान इसे पूरी दुनिया का सबसे अलग देश माना जाता है और जापान में 10 से कम उम्र के बच्चों को कोई भी परिक्षा यानि एक्जाम नहीं देना पड़ता लेकिन जापान में सौब प्रतिश्यत लोग पढ़े लिखे होते हैं पर मानुबं का हमले जहलने के बाद वी जापान टिकनोलोजी के मामले में सबसे आगे है बताते जापान के लोग अपने समय के बहुत पाबंद होते हैं अगर वहाँ ट्रेन 18 सेकंड भी लेट हो जाती है तो रेलवे उनके पैसे को रिटर्न कर देता है और स्की में याद्रा करवाता है आप जापान के बारे में क्या सुचते हैं कमेंट करके जरूर बताएं और इसे जादकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए